दो दिलों में अगर सच्चा प्रेम को नप रहा हो, अगर उस रिष्टे को कोई नाम ना भी मिल पाए, तो ऐसा रिष्टा किसी नाम का महताज नहीं होता, वो रिष्टा प्रेम से बंदा होता है, प्रेम में इतनी शक्ती होती है कि उसे नप्रत छूबी नहीं सकती, जब भी कृष्ण का नाम मुक में आता है, तो राधा का भी अपने आप दिल में आही जाता है, राधा के बिना कृष्ण का नाम सुनना कुछ अधुरा सा लगता है, प्रेम हो तो ऐसा, वरना ना हो, इनसान के जीवन में पैसा, गरीब अमिर, जात पात, उच नीच, यही सब माइने रखता है, मगर भगवान के दर्बार में अच्छा बुरा, सच जूट, इनसान के कर्म, इन ही सब को उन्चा दर्जा दिया गया है, और आश्चरे इस बात का है, कि इनसान को यह सब पता है, कि भगवान को क्या अच्छा लगता है, जो चलने की शुरुआत करते हैं, वो मनजिल तक पहुंची जाते हैं, बस चलने का साहस करना ज़रूरी है, जिनको चलने का ढ़ंग है, उनका तो रास्ते भी इंतजार करते हैं, खाबों की दुनिया देखने से खाब पूरे नहीं होते, उन्हें पुरा करने के लिए मन लगा के काम भी करना पड़ता है, ऐसे ही किसी को सफलता नहीं मिलती, हाला तो उनसे भी लगना पड़ता है, रिष्टे में भले ही फासले हो, मगर आपस में दूरिया नहीं बढ़न चहरा इंसान के दिल का आईना है, दिल का हाल चहरे के भाव बताते है, चहरा बिन बोले बहुत कुछ बताता है, जितना दब जाएंगे उतनी पीडा होगी, जब समझ में आएगा शायद देर हुई होगी, इसलिए ना दबना ना ज़्यादा जहलना, बस वक्त पर अपनी आँखे कोड़ना, किसी की कदर करना अच्छी बात है, पर उसे सर पर चढ़ाना अच्छा नहीं, जितना सर पर चढ़ाओगे, उतना उसकी नजर में खुद को घटाओगे, यह दुनिया है, यहां कोई पाता है, तो कोई होता है, यहां वही होता है, जो होना होता है, भरोस जितना भगवान पर करते हो, उतना ही अपने बुजाओं की ताकत पर भी करो। बीते कल का पच्टावा और आने वाले कल की चिंता दो ऐसे चोर है, जो हमारी आज की खुशी चुरा ले जाते हैं। आप चाहते हैं कि आपके रास्ते में कोई ना आए, तो आज से शेर की तरह जीना सीखो। आप चाहें कितने भी गरिब क्यों नहों, अपने गरिबी पर कभी शर्मिंदगी मेसुस नहीं होनी चाहिए। जो इनसान मरने से नहीं डरता, वो कभी नहीं मरता, और जो मरने से डरता है, वो कब का मर चुका होता है। अन्याय और अत्यचार के विरुद लड़ना है, तो सब से पहले खुद का सम्मान करना सीखो, और आत्मनिरबर रहना सीखो। रास्ता अगर सही हो और दिल और दिमाग की साथ हो, तो वो इनसान हारने का सवाली पैदा नहीं होता। जो इनसान पईरों से चलता है, वो सिर्फ अंतर काटता है, मगर जो अपने दिमाग से चलता है, वो कामियाबी तक पहुँच ही जाता है। प्रेम किताबों से करो क्योंकि वो ग्यान का सागर है ग्यान एक ऐसा महासागर है कि इसमें से व्यक्ति जितना सीखना चाहे उतना कम ही है जीवन का आर्थ ही है आफरी सास तक संगर्श करना शिक्षा एक ऐसा हतियार है जिससे दुनिया को बदला जा सकता है सिर्क पढ़ने लिखने का मतलब शिक्षा नहीं है अपने दिमाग को हमेशा सत्य की और ले जाना दिल में हमेशा इंसानियत जिंदा रखना अपनी भावनाओं पर काबू पाना और अपने शरिल से मेहनत करवाना मतलब शिक्षा है इंसान दो लोगों से हमेशा हार जाता है एक अपने प्यार से और दूसरा अपने परिवार से ना थके अभी पैर ना अभी हिम्मत हारी है होसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का इसलिए अभी भी सफर जारी है शुरुवात करने का मतलब ही यहा है कि आप बात करना छोड़ दे और काम करना शुरू कर दे काश सड़कों की तरह जिंदगी के रास्तों पर भी लिखा होता कि आगे खतरनाक मोड है जरा सांभाल के समय और सिती कभी भी बदल सकते है कभी किसी का अपमान ना करे और ना ही किसी को तुछ समझे आप शक्ति साली हो सकते हो पर समय आपसे ज़्यादा शक्ति साली है आपका भविश्य आप खुद तय नहीं करेंगे तो दूसरे तय करेंगे आपको क्या करना है आप क्या कर सकते हैं और आप कहां तक जा सकते हैं यह आप से बेतर और कोई नहीं जानता इसलिए बेतर यही होगा कि खुद का भविशव खुदते करो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलेंगे धन्यवाद